ये वीडियो मैं एक Alert वीडियो बना रहा हूँ। ये वीडियो Alert की इसलिए बनानी मुझे पड़ रही है क्योंकि बहुत सारी क्वेरीज आ रही है मेरे पास कि भाई हमारा चैनल डीमोनेटाइज हो गया है, भाई उसका कारण क्या है, उन्होंने क्या गलती करी थी और जो उनका चैनल डीमोनेटाइज हो गया। और अब आपको इन गलतियों से बचना है। अगर आप भी अपने चैनल को बचाना चाहते हो, आप भी अपने चैनल की मोनेटाइजेशन कंटिन्यू रखना चाहते हो तो इन बातों का ध्यान रख लेना। उन्होंने क्या गलती करी है जो उनका चैनल आज डिमोनेटाइजेशन उनकी ऑफ हो चुकी है। तो भाई वो गलती मत करो और जान लो, सुन लो क्या गलती है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ भाई, आप जब कोई भी वीडियो का बैकग्राउंड वगैरह या कोई आप वीडियो की किसी की क्लिप यूज करते हो तो भाई प्लीज ऐसी जगह से कर लिया करो जो नो कॉपीराइट हो और फ्री हो, ठीक है, जिस पे लिखा हुआ हो वीडियो पे कि भाई ये नो कॉपीराइट वीडियो है और फ्री है, आप इसको यूज कर सकते हो अपने वीडियो के अंदर, जिसमें लिखा रहता है। और कुछ कुछ वीडियो में लिखा नहीं रहता, वो सिर्फ उनको क्रेडिट दे दो अपने डिस्क्रिप्शन में, वो आपको उस कंटेंट को यूज करने के लिए अलाउ कर देते हैं। लेकिन भाई ये कहीं ना कहीं गलत साबित हो रहा है। बहुत सारी वीडियो पे भाई कॉपीराइट्स क्लेम आ रहे हैं, भाई वो यही कारण है क्योंकि कुछ लोग उन वीडियो को यूज करके उसके डिस्क्रिप्शन में उसको क्रेडिट नहीं देते। कुछ लोग दे भी देते हैं लेकिन फिर भी उनके पास कॉपीराइट क्लेम आ रहा है। तो भाई प्लीज इन सब चीजों से बचो। आप जिसकी भी वीडियो यूज करते हो अपनी वीडियोस के अंदर फॉर फनी वे में, क्योंकि आप थोड़ी सी वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करते हैं तो अदर अदर वीडियोस यूज करके, छोटी छोटी सी क्लिप यूज करके, जैसा आपने देखा होगा रुको जरा, कुछ इस तरह का आप मतलब यूज करते हो, तो भाई बहुत कमी के हिसाब से आपको उनको यूज करना है, क्योंकि अब वे लोग भी थोड़े Alert हो गए हैं जिनकी वीडियोस को आप यूज करते हो। अगर आप उनको क्रेडिट भी दे रहे हो तब भी वो कॉपीराइट दे रहे हैं, ठीक है। और जब कॉपीराइट स्ट्राइक आता है तो भाई चैनल पे कहीं ना कहीं एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, और अगर बार-बार कॉपीराइट स्ट्राइक आ रहा है तो भाई आपके चैनल को डीमोनेटाइज भी कर दिया जाता है। अगर आप उनका ज़्यादा कंटेंट यूज कर रहे हो और उनको क्रेडिट नहीं दे रहे हो तो आपके चैनल्स पर प्रॉब्लम आ जाएंगी। तो भाई इन सब चीज़ों से बचो। अगर आपको बैकग्राउंड म्यूजिक आपको फ्री वाला चाहिए तो भाई यूट्यूब लाइब्रेरी बहुत अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। और अगर आपको क्लिप्स चाहिए नो कॉपीराइट वाली तो भाई आई बटन में जाना, मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है उसके ऊपर कि भाई आपको 3 से 4 मैंने वेबसाइट्स के बारे में बताया कि भाई इन वेबसाइट से आप फ्री में वीडियो क्लिप्स ले सकते हैं अपनी वीडियो को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए, ठीक है। अगर आप अपनी वीडियोस के अंदर आप कुछ भी समझा रहे हो, जब आप उसके अंदर समझाते समझाते कुछ ना कुछ क्लिप्स वगैरह ऐड कर देते हो या टैक्स लगा देते हो साइड में, तो भाई उससे थोड़ा सा एक अल्टीमेट वे में, एक प्रोफेशनल वे में बहुत अच्छा आपका प्रेजेंटेशन लगता है। आप क्या बता रहे हो वो साइड में मतलब निकल के आ रहे हैं, तो भाई बहुत अच्छा फील होता है। जो आपका व्यूवर्स होते हैं वो भी, उनको भी बहुत अच्छा लगता है कि हाँ भाई कहीं ना कहीं एक अच्छी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रहा है, इसलिए आपकी वीडियो को लोग देखना पसंद करते हैं, ठीक है। और ये जो मैंने गलती बताई है कि जैसा भाई आप उन वीडियो, अपनी वीडियो को अच्छी दिखाने के लिए बहुत सारी क्लिप्स यूज करते हैं, भाई वो क्लिप सोच समझ के यूज करना। आप क्लिप कहाँ से उठा रहे हो, क्या वो कॉपीराइट फ्री भी है या नहीं है, या आप उसको क्रेडिट दे रहे हो डिस्क्रिप्शन में या नहीं दे रहे हो, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना, नहीं तो भाई आपका चैनल भी डीमोनेटाइज हो जाएगा, ये आपकी मेहनत खराब हो जाएगी, क्योंकि आप भाई कितनी मेहनत करके भाई एक एक साल लग जाता है चैनल को मोनेटाइज कराने के लिए। चार हज़ार घंटे watch time and one thousand subscribers, इन सब जो जो भी यूट्यूब की जो एल्गोरिदम है उसको कंप्लीट करने के लिए लगभग भाई सालों भी लग जाते हैं, किसी किसी के साल से ऊपर भी हो जाते हैं और किसी किसी के भाई तीन महीने में भी हो जाते हैं। तो आप कितनी मेहनत करते हो भाई, वीडियोस का कंटेंट रिसर्च बहुत बड़ा टास्क है भाई, कंटेंट रिसर्च का सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि भाई कंटेंट अब यार इस वीडियो पर ये तो हमने बना दिया, अभी नेक्स्ट क्या बनाए उसकी भाई वो सोचते रह जाते हो आप, ठीक है। तो जब आपका एक नया चैनल होता है तो आप ये मत सोचा करो कि भाई अब यार इतना सारा कंटेंट डाल दिया, अब नेक्स्ट वीडियो क्या बनाऊं। भाई जो आपने कंटेंट एवरग्रीन पे आप फोकस किया करो, क्योंकि एवरग्रीन का ये होता है कि भाई आज नहीं चली तो आने वाले एक दो महीने में, तीन महीने में, चार महीने में चली जाती है, मतलब एवरग्रीन ये होता है वो चलती ही रहती है भाई, ठीक है, वो हमेशा के लिए होती है एवरग्रीन। कुछ ट्रेंडिंग टॉपिक्स होते हैं उन पर आप वीडियो बनाया करो, क्योंकि ट्रेंडिंग टॉपिक्स कभी-कभी एकदम आपको आपके चैनल को उससे बूस्ट मिल सकता है और मिलता भी है अगर आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स को कवर करोगे, ठीक है। तो अगर आपका एक नया चैनल है और आप भी इस तरह की क्लिप्स वगैरह लगा रहे हो तो भाई उनसे बचो, ठीक है, क्योंकि वही लोग आपको कॉपीराइट दे देते हैं और कॉपीराइट आते ही तो भाई कॉपीराइट आने के बाद भाई आपके चैनल के नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है और कहीं ना कहीं मतलब एक प्रॉब्लम ही फेस करनी पड़ती है, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.